Welcome back to our channel guys. और आज हम बात करते हैं कि अगर आप एक व्हाट्सअप Account चलाते हो तो क्या आप इसे डुअल कर सकते हो एक ही व्हाट्सअप में? तो हाँ, आप कर सकते हो। इस बार के नए अपडेट के कारण आप एक ही व्हाट्सअप में दो Account चला सकते हो। ना ही आपको जीबी व्हाट्सअप का ज़रूरत पड़ेगा और ना ही किसी अदर व्हाट्सअप के लिए आपको थर्ड पार्टी ऐप को इंस्टॉल करना पड़ेगा। तो सिंपली करना क्या है, पहले तो अपने व्हाट्सअप को आप प्ले स्टोर में जाके अपडेट कर लेना, ठीक है। मैंने अपना व्हाट्सअप कर लिया है यहाँ पर ओपन। ओपन करने के बाद हम लोगों को सिंपली आ जाना है अपने व्हाट्सअप में। व्हाट्सअप में आने के बाद राइट साइड कॉर्नर में आपको यहाँ पर ये थ्री डॉट्स दिखाई दे रहे हैं, तो थ्री डॉट्स पे कर लेना है क्लिक। क्लिक करने के बाद आ जाना है हम लोगों को सिंपली सेटिंग में। और सेटिंग में आने के बाद हम लोगों को यहाँ पर राइट साइड कॉर्नर में देखो, यहाँ पर ये जो बार कोड है उसके राइट साइड में यहाँ पर हम लोगों को बार कोड के बगल में ही दिखाई दे रहा है एक एरो टाइप का, ठीक है। तो हम लोगों को सिंपली एरो वाले पे क्लिक करना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पर पूछ रहा है Add account, तो सिंपली हम लोगों को Add account पे आ जाना है। Add account पे जैसे ही आप क्लिक करते हो, ये देखो जैसे नॉर्मल जैसे आप नया व्हाट्सअप Account क्रिएट करते हो इसी तरह में आपको ये सीन करता है, जैसे ये दिखाई दे रहा है यहाँ पर। सिंपली करना है एग्री एंड कंटिन्यू, और एग्री एंड कंटिन्यू करने के बाद आपको अपना नंबर कर लेना है यहाँ पर फिल। सिंपली हम लोगों ने अपना नंबर को कर लिया यहाँ पर फिल आउट और नेक्स्ट करते हैं। और नेक्स्ट करने के बाद यहाँ पर ये कनेक्टिंग लिख रहा है, उसके बाद ये पूछ रहा है क्या आपने ये जो नंबर फिल किया यहाँ पर वो सही है, तो हाँ सही है ये नंबर, और यस करते हैं हम लोग। और इसमें छः डिजिट का एक कोड आएगा, जो कोड आपको यहाँ पर फिल कर देना है। ओटीपी आया था वो यहाँ पर फिल हो गया है खुद ब खुद। अगर नहीं होता है तो आपको चले आना है मैसेज में। मैसेज में आने के बाद सिंपली आपको यहाँ पर ये व्हाट्सअप ओटीपी नज़र आ रहा है, वहाँ पर चले जाना है। उसके बाद आ गए हम लोग फिर से व्हाट्सअप में। आपको जो नाम लिखना है लिख दो। मैं यहाँ पर अपने चैनल का नाम लिख देता हूँ एक बार, ठीक है। आपको जो नाम यहाँ पर सज अपना लिखना है वो लिख सकते हो। मैं अपना चैनल का नाम लिख देता हूँ और आप कोई भी एक नाम सेव कर लेना यहाँ पर। और यहाँ पर मैंने लिख लिया है अपने चैनल का नाम और आ गया हम लोगों के चैनल का नाम। और वीडियो अच्छी लगे हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। करते हैं हम लोग यहाँ से नेक्स्ट। नेक्स्ट करने के बाद सिंपली आपको वहाँ पर फ़ोटो भी सेव कर सकते थे आप, अगर आपको फ़ोटो सेव करना है तो। उसके बाद आ गए हम लोग, देखो नॉर्मली जैसे व्हाट्सअप दिखाई देता है वैसे ही सब कॉन्टैक्ट्स भी दिखाई दे रहे हैं, कौन-कौन से आपके कॉन्टैक्ट्स जो है व्हाट्सअप इस्तेमाल करते हैं। ये नॉर्मल व्हाट्सअप के जैसा ही है एकदम से। और आपको अगर पुराने वाले व्हाट्सअप में जाना है तो यहाँ पर ये देखो स्विच अकाउंट्स पे दिखा रहा है, यानी कैसे हम लोग को आ जाना है यहाँ पर थ्री डॉट्स में, ठीक है। थ्री डॉट्स में क्लिक करने के बाद यहाँ पर स्विच अकाउंट्स दिखा रहा है, इस पर क्लिक कर देना है। उसके बाद सिंपली ये देख सकते हो हम लोगों का जो स्विच Account है, यानी पुराना वाले Account पे हम लोग फिर से वापस आ गए हैं। अगर ये वीडियो अच्छी लगे, हेल्पफुल लगे तो हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।